अस्सलामुअलैकुम गाइस, नमस्ते एंड सत श्री अकाल guys, welcome back again to our channel Pakistani बंद fair reaction.
fair reactions।
Okay so guys, हमने नाम काफ़ी चेंज किए हैं because ये है हाँ <laughs> नाम स्लिप हो जाता है।
हाँ <laughs> नाम स्लिप हो जाता है।
तो latest जो नाम है वो है पाकिस्तानी फेयर रिएक्शंस।
और फिक्स है, बता दो यार, ये फिक्स है बस।
ये फिक्स है, इसके बाद चेंज नहीं होगा because थोड़ा यूट्यूब के साथ हमारा रफड़ा चल रहा था <laughs> तो अब अब सॉल्व इंशाल्लाह हो जाएगा, व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह।
<laughs> मसला चल रहा है, मसला चल रहा है यूट्यूब के साथ ना।
तो वीडियो स्टार्ट ना करें।
सर वीडियो का टाइटल तो पहले बता देंगे इसको,
Major Gaurav Arya shows mirror to Pakistan and I S I on Afghanistan.
Part two
ये पार्ट सेकंड है, पार्ट फर्स्ट अपलोड हो चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो अभी जाकर देख लें
जाके पहले वो देख लें, ये पार्ट टू है जी। बहुत मज़े की डिस्कशन हुई थी पार्ट वन के अंदर, पार्ट टू के अंदर मुझे लग रहा है इससे भी ज़्यादा मज़े की डिस्कशन होने वाली है। तो विदाउट एनी डिले गाइस, हमेशा की तरह काउंटिंग के साथ स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
इंशाल्लाह। करते हैं
Three two one start.
Start.
वरना वरना Kabul किसको जाना चाहिए था वैभव? शाह महमूद कुरैशी को। गलत कह रहा हूं, सही कह रहा हूं? Shah Mahmood Qureshi should have gone. ठीक है, आप ये देख लीजिए कि इमरान खान को मिलना चाहिए था मुल्ला बरादर से, और कौन कौन से लोग हैं जो मिल सकते थे? पॉलिटिशियंस मिल सकते थे, सोशल वर्कर्स मिल सकते थे, फॉरेन ऑफिस के लोग मिल सकते थे। I S I का चीफ जाता है, क्यों जाता है? ये सीधी सीधी जो कहते हैं कि इंटरफेरेंस है और अपने पैर बैठाने के लिए। जिस दिन पाकिस्तान के पैर बैठ गए Kabul में, जिस दिन तालिबान स्टेबल हो गया, भारत के लिए खतरा है। Best is to keep Afghanistan perpetually unstable. आपको पैसा देना पड़े, आपको जो करना पड़े, ठीक है। मुल्ला बरादर को गोली मार रहा है, ठीक है, तुम उसको मारो उसको मारो, जब तक ये लोग आपस में काटते रहेंगे इनकी नज़र इंडिया पे नहीं पड़ेगी। जिस दिन इन्होंने मारकाट बंद कर दी, जिस दिन ये पीसफुल हो गए, they are like monkeys ना, बंदर हैं, इवॉल्व नहीं है ज़्यादा मेंटली और सोशली तालिबान वाले, they are like monkeys. आप बंदरों को, वो पुरानी कहावत है, फैमिली चैनल है इसलिए मैं कुछ बोल नहीं सकता, बंदरों को और हल्दी के बारे में एक कहावत है बहुत पुरानी, तो मैं बोलूँगा नहीं, लेकिन वही चीज़ है कि बंदर को हल्दी मिल जाती है, बंदर क्या करता है उसका, उसको पता ही नहीं उस चीज़ का क्या करना है बंदर, they are like that. तो बाबा ऐसा है कि क्वेटा में धमाका हुआ, खुदकुश हमला, सुसाइड अटैक हुआ ना, और चार एफ सी वाले मारे गए, फ्रंटियर कांस्टेबुलरी वाले चार मारे गए उसमें। अब इस हमले में हुआ क्या है कि इन्होंने स्पेसिफिकली टारगेट करा है, टी टी पी ने उसकी you know they took credit for the attack and they said कि जनाब हमने हमला करा है टी टी पी ने, राइट। और टी टी पी कह भी चुका है कि हमने पाकिस्तानी फोर्सेस को अटैक करना है, हमने यहाँ पे शरिया लागू करना है, ये सब जो उनका प्रोग्राम है। लेकिन इससे बड़ी बात वैभव, तहरीक तालिबान पाकिस्तान और तालिबान के अदर फैक्शंस, ये क्वेटा शूरा है क्या? ये क्वेटा तो ही इनका गढ़ था ना, क्वेटा तो गढ़ था इनका पिछले पंद्रह बीस साल से। क्वेटा शूरा, क्वेटा शूरा, हम क्या सोचिए क्या है क्वेटा शूरा भाई? क्वेटा शूरा वही है जो क्वेटा में बैठते हैं लोग। अब ये गढ़ है तालिबान का, और तालिबान का जो गढ़ है पाकिस्तान में क्वेटा, जो कि बलूचिस्तान की कैपिटल है, वहां पे पाकिस्तानी फौज या एफ सी के ऊपर अटैक हो रहा है। और पहला अटैक नहीं है ये, ये पहला अटैक नहीं है, पंद्रह अगस्त के बाद कई अटैक्स हो चुके हैं। अब स्नाइपर राइफल्स किसने दे दी टी टी पी को, हमें नहीं पता। देखा आपने कि किस तरीके से they are sniping. अब ये देखिए, it's not very simple. Sniping जो स्किल है ना, ये बेसिक इन्फेंट्री स्किल नहीं है, एक स्पेशलाइज्ड स्किल
वो ये मतलब लाइव बना वीडियो बना रहे हैं।
हाँ
है। Snipers are specialised. तो कोई अगर ये बोले कि जी आपने गौरव आर्या को एक स्नाइपर राइफल दे दी और कल से वो स्नाइपर बन गया, ऐसा हो ही नहीं सकता। आपको प्रॉपर सीखना पड़ेगा। स्नाइपर होता है, स्नाइपर का स्पॉटर होता है, स्नाइपर को पता है कि विंड डायरेक्शन क्या है, स्नाइपर को पता है कि हवा में ह्यूमिडिटी कितनी है, स्नाइपर को पता है कि विंड स्पीड क्या है, उसका कैलकुलेशन होता है। स्पॉटर और स्नाइपर बिल्कुल जैसे कि पायलट और विंगमैन होते हैं ना एयरफोर्स में, they are like that, they they work like brothers. So इनके पास पहली तो बात हथियार कहां से आए, ठीक है, और दूसरी चीज इनको सिखाया किसने है? अब तो इंडिया नहीं है ना वहां पे, है ना। अभी शिरीन मजारी हैं, अब देखिए ब्लास्ट हुआ ना यहाँ पे, तो शिरीन मजारी ने फटाफट ट्विटर में आया कि रॉ की साजिश है और ये सब, वो ड्रामा पाकिस्तानी लाहौरियों का, शिरीन मजारी। तो वॉरमॉन्गर भी है शिरीन मजारी, और शिरीन मजारी है कौन? पाकिस्तान की मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स। मतलब ये सबसे बड़ी कॉमेडी है वैभव। ये लोग, मैं बता रहा हूँ, कपिल शर्मा के पेट पर लात मारेंगे ये लोग पाकिस्तानी किसी दिन, समझ लीजिए। Pakistan has a minister for human rights, just imagine. Anyway, so comedy apart, हुआ है क्या कि शिरीन मजारी ने तो बोला कि वो हर समय जंग की बात करती है और बड़ा जोश और जज्बा है उस खातून में, बढ़िया चीज़ है, लेकिन उसकी बेटी, शिरीन मजारी की बेटी, पाकिस्तानी फौज को कहती है बुज़दिलों की फौज है, ये फौज नाकारा है, निकम्मी है, किसी काम की नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा, हम तो नंबर वन मानते ही हैं यार, हमने कब मना करा, हम तो कहते हैं I S I number one, Pakistani army number one. मैं पाकिस्तान की मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स है, उसकी बेटी कहती है कि ये यूजलेस बेकार फौज है, निकम्मी ना। एक छोटा सा वीडियो इनको दिखाते हैं कि पाकिस्तानी फौज के बारे में उसके क्या जज्बात हैं, फिर हम वापस आते हैं।
लानत है उस फ़ौज पर जो जाकर पैसे देती है उन दहशतगर्दों को जिन्होंने इस्लामाबाद और पूरे मुल्क को आग लगाने की कोशिश की है। आपने उन्हें पूरा पाकिस्तान एक प्लेटर पे दे दिया है। लानत है उस फ़ौज पर जो अपने डी एच एज़ और फौजी फर्टिलाइज़र से पैसे कमाती है और ऑर्डिनरी लोग जो आम आदमी है उसकी ज़िंदगी हराम करने में लोगों को पैसे देती है इन दहशतगर्दों को। इस फ़ौज की वजह से पाकिस्तान को जितना नुकसान पड़ा है, सबका हक बनता है, सबकी जिम्मेदारी है कि वो अपनी आवाज़ उठाए इस फ़ौज के ख़िलाफ़ जिसने इस मुल्क को बर्बाद करके रखा। हज़ारों के जो ये नोट दे रहे हैं इन दहशतगर्दों को, किस चीज़ के लिए दे रहे हैं? कि हमारे बच्चे स्कूल नहीं जा सके, कि हमारे बच्चे एम्बुलेंसेज में मर रहे थे, कि हमारी ज़िंदगियाँ हराम हुई हुई थी। ये हमारी फ़ौज है। फ़ौज और दहशतगर्दों में अब कोई फ़र्क नहीं रहा और अगर आप इसके ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाते, जो पाकिस्तान के साथ होने वाला है उसके आप सब जिम्मेदार हैं।
तो दोस्तों आपने देखा शिरीन मजारी की बेटी। अब देखिए ना, बात यह है कि पाकिस्तान का जो क्रीम है, जो अशराफिया है वैभव, उनके सारे बच्चे बाहर हैं, ठीक है। तो वो बच्चे गाते हैं God save the Queen, star spangled banner, God save the Queen star spangled banner गाते हैं उनके बच्चे। और जो सड़क पे चलता पाकिस्तानी है वो गाता है नारा तकबीर अल्लाह अकबर। तो ये चक्कर है इनका। तो आपने देख लिया, एक कहती है लड़ाई लड़ो लड़ाई लड़ो लड़ाई लड़ो, पाकिस्तानी फौज हमला करे, हिंदुओं को मारे, ब्ला ब्ला ब्ला। उसकी बेटी कहती है अच्छा ये फौज ये तो नाकारा है, ये अपने जूते के फीते नहीं बांध सकती, नालायक है, बुरी फौज है ये वो। तो ये एक ही घर में चल रहा है ये सब। And that is because you know इनका दीन ईमान कुछ है नहीं है, कोई कुछ बोलता है कोई कुछ बोलता है। एनीवे, वापस आते हैं उस मसले पे कि स्नाइपर अटैक। भाई मैं ये पूछना चाहता हूं वैभव, मेरा एक छोटा सा सवाल है, क्या तालिबान उतना सगा है पाकिस्तान का कि जिसको ये लोग कहते हैं कि तालिबान हमारे कंट्रोल में है, या पाकिस्तानी फौज कम से कम कहती है, पाकिस्तानी मीडिया कहता है? सुनिए, पंद्रह अगस्त के बाद ही ज़्यादा ये स्नाइपर अटैक हुए हैं शुरू। पंद्रह अगस्त को क्या हुआ था? तालिबान काबिज हो गया था। सोलह, सत्रह, अठारह अगस्त, उन्नीस अगस्त, बीस अगस्त को सारे के सारे अमेरिकन हथियार इनके पास आना शुरू हो गए। जब इनके पास आने शुरू हो गए अमेरिकन हथियार, है ना, इनके पास अमेरिकन हथियार आना शुरू हो गए, फिर ये कार्रवाई इनकी शुरू हुई। They started this. Now they are hitting Pakistani security forces using sniper weapons. अब आप देखिए इसमें है कौन वैभव? स्नाइपर वेपन्स में तो महीनों महीनों की और सालों सालों की ट्रेनिंग होती है। मेरा यह मानना है, है ना, या तो पाकिस्तानी फौज में बगावत हुई और कुछ पाकिस्तानी फौजी ही तहरीक तालिबान पाकिस्तान में जिनको स्नाइपर स्किल्स हैं उन्होंने ज्वाइन कर लिया, या पुराने अफगान आर्मी वाले कुछ एलिमेंट्स हैं जिन्होंने तहरीक तालिबान ज्वाइन कर लिया, या कुछ तालिबान वाले हैं जो ट्रेंड हैं जिन्होंने तहरीक तालिबान ज्वाइन कर लिया। क्योंकि तालिबान में अंदर लड़ाई हो रही है जैसा हमने डिस्कस करा था ना। अब वो क्या करेंगे भाई, तालिबान के पास कोई I T की स्किल्स थोड़ा ना है कि कल एप्पल के लिए काम कर रहे थे, फिर माइक्रोसॉफ्ट के लिए, फिर तीसरे दिन गूगल के लिए काम कर रहे। They are not like that. उनको तो ये आता है ट्रिगर दबाना, इसको मारा, उसकी हत्या करी, उसका गला काटा, उनका एक्सपर्टीज उसमें भाई। तो जिसको तालिबान में जॉब पसंद नहीं आया उसने इस्लामिक स्टेट ज्वाइन कर लिया, जिसको इस्लामिक स्टेट पसंद नहीं आया उसने तहरीक तालिबान पाकिस्तान ज्वाइन कर लिया, किसको कुछ पसंद नहीं आया उसने दाइश ज्वाइन कर लिया, कुछ ज्वाइन कर लिया। यही इनके तो जॉब अपॉर्चुनिटीज और जॉब रोल तो इधर ही घूमते रहते हैं। फिर it's highly possible that Taliban के अंदर डिससेटिस्फाइड होके, तालिबान से डिससेटिस्फाइड होके these people have joined Tehreek Taliban Pakistan. क्योंकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान में आज भी प्योरिटी वर्ड मैं यूज नहीं करूंगा, purity is a wrong word to use, but जो एक ईविल में प्योरिटी होती है ना, बुरी चीज में भी तो एक खालिस बुरा है इंसान। ये तो जूस पीने वाला तालिबान है। ये ये दोहा में जूस पीते थे ये लोग भाई। ये पानी की बोतल से, वो जो बिस्लेरी नहीं, वहां पे पता नहीं कौन सा ब्रांड है, वहां पे जाके काम करते थे ये लोग ऐसा। ये ट्यूबवेल व्यूबवेल से पानी पीने वाले नहीं है, ये नदी नाले से पानी पीने वाले भाई ये ये और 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 जो उनका जो लोअर रैंक्स है तालिबान के, they dissatisfied. अब वो कहाँ जाएंगे? तो वैभव, कोई भी एक सिनेरियो आप पकड़ लीजिए, क्योंकि स्नाइपिंग जैसा मैंने बताया था ना, ऐसी स्किल नहीं है which can be even for a trained soldier, जो कि ट्रेंड इन्फेंट्री में ना, उसके लिए भी पॉसिबल नहीं है कि आप उसको चौबीस घंटे के अंदर स्नाइपर बना दें। It's not done, it can't happen. हाँ, वो ट्रिगर दबा लेगा, गोली एक डायरेक्शन में जाएगी, लेकिन sniping is a very exact science. और जिस तरीके से हमने वीडियो में दिखाया और जिस तरीके से ये लोग एंगेज कर रहे हैं ना Pakistan, these people are highly trained. अब अब इंडिया तो है नहीं, हमारे कॉन्सुलेट्स तो बंद हो गए, राह भी नहीं रही वहाँ पे, एन डी एस भी नहीं रही वहाँ पे, हमारे कॉन्सुलेट्स बंद हो गए। पच्चीस थे, छब्बीस थे, पचास थे, पाँच सौ थे, पता नहीं कहाँ कहाँ हमारे कितने कॉन्सुलेट्स खोल रखे थे पाकिस्तानियों ने। अब वो तो नहीं रहे, हमारा एम्बेसी बंद है, हम तो है नहीं वहाँ पे। और पाकिस्तान के अब्बा जी Kabul पे काबिज है, सिक्योरिटी किसके पास है? हकानी के पास है। तो कौन अटैक कर रहा है पाकिस्तान के अंदर? जो पाकिस्तानी जो शामियाने बजा रहे थे, पाकिस्तानी जो कह रहे थे अब देखना ये वो दुनिया भर की बात है, मैं उनसे पूछना चाहता हूं मेरे पाकिस्तानी भाइयों और बहनों, आप कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ वो क्या रहा है, कौन है जो आपके फौजियों को मार रहा है? इंडिया साजिशें करता है, इंडिया तो है नहीं वहाँ पे। अगर इंडिया है वहाँ पे तो तालिबान से पूछो, वो तो आपके हम मज़हब हैं, आपके भाई हैं, उनसे पूछिए कि क्या इंडिया अफगानिस्तान में है? फैज़ हमीद Kabul में है, इंडिया तो नहीं है Kabul में। हमारा आर्मी चीफ या हमारा कोई रॉ आई बी या मिलिट्री इंटेलिजेंस का तो कोई बंदा नहीं है ना वहाँ पे, फैज़ हमीद है वहाँ पे। अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि फैज़ हमीद ही अटैक करवा रहा है तुम्हारे ऊपर, लेकिन अब ये पूछना है, फैज़ हमीद पूछे वहाँ पे। देखिए बात पता है क्या है, साफ सीधी बात है वैभव, ये सिर्फ नाम अलग हैं, इस्लामिक स्टेट, तालिबान, दाइश, ये अलग अलग ब्रांड्स हैं, ठीक है, चूरन वही है, इस्लामिक रेडिकलाइजेशन का चूरन है। काफिर जो है वो वाजिबुल कत्ल है, गज़वाए हिंद हमें करना है, यही चार पांच गाने हैं, ये सुन सुन के ये सब लोग बड़े हुए हैं। देखिए एक्सपर्ट्स का ये कहना है और मैं भी एक्सपर्ट्स की राय से मैं अग्री करता हूं, कल जो बंदा तालिबान में था वो परसों दाइश में है, उसके बाद वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान में है, वो इस्लामिक स्टेट के खुरासान चैप्टर का भी पार्ट हो सकता है, वो कहीं भी घूम सकता है, क्योंकि इसको आइडियोलॉजी एक जैसी मिलती है, आइडियोलॉजी तो एक है उनकी सबकी। ये तो दोहा में जो जूस पीते थे, जो जूस वाली फौज है ना अफगानिस्तान की, ये तो जूस वाली फौज है जिसको परेशानी है कि दुनिया के सामने अच्छा चेहरा दिखाओ, दुनिया के सामने सब भला भला रखो, क्योंकि उनको पैसे चाहिए भाई, उनको चाहिए पैसे, इसलिए जूस वाली फौज परेशान हो रही है।
लेकिन जिसने जूस वाली फौज ने बीस साल मजे तो मारे ना, या बीस साल नहीं तो पंद्रह दस साल तो मजे मारे। दोहा के फाइव स्टार होटल में भाई, हयात रिजेंसी में आपने मजे मारे हैं, आपने जूस पिया है, आपने बोतल का पानी पिया है, आपने खाना वाना खाया है, पेड बाय होम। किसने पैसे दिए आपको? पाकिस्तान के पास तो पैसे नहीं है, उनका तो खुद का प्रधानमंत्री एक अच्छे होटल में नहीं रह सकता, उसका खुद का जहाज नहीं है बेचारे का, कमर्शियल फ्लाई करता है वो वो भी इकोनॉमी फ्लाई करता होगा विंडो सीट लेके। मैं ये कहना चाहता हूं कि तालिबान को फंड किसने करा, दोहा में ऑफिस कैसे खुला उसका, ये हुआ कैसे? किसी ना किसी ने तो पैसे दिए होंगे ना, किसी ना किसी ने तो पैसे दिए होंगे। देखिए हर एक गोली की कीमत है। जो तालिबान एक रात में जश्न में हजारों गोलियां हवा में फायर कर देता है, वो पैसे कहां से आते हैं? Who is funding the Taliban? And it's not Pakistan, it is not Pakistan, because Pakistan does not have money. Pakistan के पास खुद के लिए पैसे नहीं है, तालिबान को क्या पैसे देगा? फ्रैंकनस्टाइन मॉन्स्टर की एक बड़ी कहानी है, जो इंग्लिश फिक्शन की एक बड़ी कहानी है कि किसी ने एक मॉन्स्टर बनाया which he could not control. आप कभी इनको स्नेक्स इन the backyard है, हिलरी क्लिंटन का बड़ा फेमस स्टेटमेंट है। उसके अलावा उसके अलावा अगर I S I को लगता है, अगर general faiz को लगता है कि वो उसको कंट्रोल कर पाएंगे, आप कंट्रोल नहीं कर सकते। देखिए जब भूख लगती है ना तो जंग होती है। इस महीने की अगस्त की तनख्वाहें सितंबर एक को देनी थी, ठीक है, अभी तक तालिबान ने तनख्वाहें नहीं दी है, तनख्वाहें नहीं दी। बीस साल से तो हर रोज एक तारीख को तनख्वाह पहुंच रही थी, मंथली या वीकली चेक जो भी वहां पे चलता था अफगानिस्तान में। इस बार उन्होंने तनख्वाह नहीं दी, they have not given. तो वैभव क्या हुआ कि पैसे वैसे हैं नहीं, तनख्वाह उन्होंने दी नहीं। तो कुछ दिन पहले तालिबान वाले बैंक में गए, स्टेट बैंक ऑफ अफगानिस्तान में, दरवाज़ा खटखटाया, वल्लाह अभी भी दरवाज़ा खोलो। तो उसने बोला खुशामदीद खुशामदीद, आओ खान। तो तालिबान पहुंच गया ए के फोर्टी सेवन लेकर, बोला पैसा कितना है तुम्हारे पास? बोला साहब पैसा तो नहीं है। कि नहीं पैसा कितना है, ये तो बैंक है। कह रहा साहब पैसा डिजिटल होता है, कैश तो हमारे पास बहुत कम है। तो कितना अफगानी तुम्हारे पास है, अफगानिस्तान का पैसा कितना है तुम्हारे पास? होगा साहब पंद्रह बीस लाख अफगानी। अब पंद्रह बीस लाख अफगानी में क्या खरीदेगा? एक ब्रेड का पैकेट खरीद लेगा, करेंसी की वैसी बिल्कुल हवा निकल रखी है वहां पे। डॉलर कितने हैं? होगा साहब दस पंद्रह बीस हजार डॉलर होंगे, इससे ज़्यादा आप ले लो। कह रहा नहीं हमें तो दो पंद्रह बीस लाख डॉलर दो, हमें चाहिए। उसने बोला जनाब कहां से लाएं, डॉलर है नहीं, बाइडन ने फ्रीज कर दिया, हमारे पास कुछ नहीं है। तालिबानी इतने जाहिल, उनको सम, उनको ऐसा लगता है कि बैंक में लात मारोगे, अंदर घुसोगे तो अरबों डॉलर अरबों डॉलर अरबों डॉलर। अब उनको पता लगा कि वहां पे कुछ नहीं है, एक बिल्डिंग है पुरानी जिसमें बत्ती जल भी रही है नहीं भी जल रही, नल में पानी आ भी रहा है नहीं आ रहा, कुछ एम्प्लॉयज हैं बेचारे डरे सहमे हुए और कुछ चिल्लड़ पड़े हुए वहाँ पॉकेट चेंज।
लेता हूँ, लगता है ए टी एम लूट लेंगे, इतना पैसा मिलेगा कि पूरी जिंदगी कट जाएगी।
हाँ हाँ, वही चीज़ है, वही चीज़ है ना कि जैसे ए टी एम लूटने वाले, सही बोला आपने, इतना लूट लेंगे एक ए टी एम से कि ज़िंदगी कट जाएगी। अरे उसके अंदर कुछ हज़ार रुपए होंगे, एक दो लाख होंगे, फिर उसके बाद फिर से रिफिल। तो ये गए भाई लोग और इन्होंने वहाँ से खाली हाथ लौट कर आए। तब तालिबान को ये पता लगा कि बैंकों में ऐसा नहीं है कि अरबों अरबों डॉलर बैंकों में कहीं तिजोरी में बंद है। इन्होंने लगता है बहुत ना नाइनटीन सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ की ना हिंदी फिल्में देख रखी है ना इनमें। वो वो अजीत कहता था मोना डार्लिंग जाओ बैंक से पैसे लेकर आओ, फिर मोना डार्लिंग जाती थी हील वील पहन के बैंक लूट कर लाए। इन्होंने वो पिक्चर देख रखी। तो एवरीथिंग is digital, plug निकाल दिया जो बाइडन ने, इनके पास पैसे नहीं है। अब देखिए इससे क्या होगा ना, ऑन अ सीरियस नोट है, इससे होगा ये कि अब लगेगी भूख, अब लोग आएंगे सड़क पे, ठीक है, लोग आएंगे सड़क पे, और जब लोग सड़क पे आएंगे तो तालिबान के खिलाफ बोलेंगे, क्योंकि भूख ना इंसान का डर खत्म कर देती है। जो आदमी चोरी करता है, जो गरीब आदमी अगर चोरी करता है, क्यों करता है? He knows the repercussions of theft. उसको पता है पुलिस पीटेगी, एफ I R होगा, उसकी जिंदगी खराब हो जाएगी। लेकिन यार दिन में दो बार भूख इंसान को लगती लगती है, भगवान ने ऐसी चीज बनाई है। और अब
सो गाइस यहाँ पर वीडियो को करते हैं ख़त्म, एंड करते हैं।
एंड करते हैं जी।
तो भूख इंसान को सड़कों पर ले आती है, ये बात इन्होंने बिल्कुल ठीक ही है, एग्री करते हैं हम।
बिल्कुल दुरुस्त बात इन्होंने की है, ठीक है। और ये बहुत ही मुझे भी एक जो है ना अजीब जो है चीज़ लगी है कि तालिबान <laughs> बैंक के अंदर गए हैं <laughs> और पैसे नहीं थे, बस पैसे नहीं थे अंदर।
बैंक के अंदर गए, स्टेट बैंक ऑफ Afghanistan के अंदर गए, कोई आम बैंक में नहीं गए।
ये बहुत ही हैरान कुन जो है ना बात सामने नज़र जो है ना आई है। बहुत कहता हूँ अभी जो है ना बिल्कुल उनको भी अभी आंखें खुल गई होंगी, ये क्या हो रहा है यार।
बड़ी मुश्किल वाली बात है।
तो अभी लेकिन जो है ना जब जो है ना चाइना ने भी पाँच अरब रुपीज़ का जो है ना इनको एड देने का जो है ना फैसला कर दिया।
हाँ,
पाकिस्तानी एयरफोर्स की तरफ से भी जहाज़ भर के गया है खाने के लिए। लेकिन फिर भी हसन कंट्री चलाने के लिए अभी बहुत उनको पैसा चाहिए, वो कहाँ से आएगा ये क्वेश्चन मार्क है एक।
इनफ नहीं है।
उनको काफ़ी जतन करने होंगे, अभी कुछ ना कुछ ट्रेड स्टार्ट करनी होगी, कुछ इस तरह के काम करने होंगे जिससे वो स्टेबल हो सकें।
हाँ,
अभी कहा जा सकता है कि वो स्टेबल बिल्कुल भी नहीं है हसन अफगानिस्तान के अंदर, जैसे लोगों की पे
अभी स्टेबल बिल्कुल भी नहीं है, आपने बात बिल्कुल दुरुस्त की है। जो लोगों की पे यकम सितंबर तक आ जाती है, बट अभी तक नहीं आई।
पे ही नहीं मिली अभी तक, नहीं आई। मतलब ये ये एक बहुत जो है ना भयानक सूरत हाल बन सकती है अगर इसको कंट्रोल किस तरह ना किया गया, क्योंकि इनके लिए ज़रूरी है कि इनको अब कंट्रीज़ को हसन एक्सेप्ट करें, इनको रिकॉग्नाइज़ करें, इनसे ट्रेड शुरू करें, इनको कुछ पैसा दें, फिर ही जाके ये हुकूमत भी, गवर्नमेंट भी, अफगानिस्तान भी सर्वाइव कर सकता है, वरना हसन बहुत मुश्किल हालात यहाँ पे पैदा हो सकते हैं।
ए टी एम मशीन्स में पैसा नहीं है। एग्जैक्टली। दूसरी बात, वो स्नाइपर वाली बात जो है वो मुझे काफ़ी खटकी है कि यार वो स्नाइपर एक आम आदमी नहीं, जैसे बात की है एक दिन में आप स्नाइपर शुरू शूट करना नहीं कर सकते स्टार्ट।
वो बहुत हैरान कुन लगी है हसन, बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये इतना आसान काम नहीं होता कि आप जो है ना स्नाइपर शूटिंग सीख लें, स्नाइपर चलाना सीख लें, और उसने कितना एक्यूरेट निशाना लगाया और वीडियो बनाई गई है उसकी।
एक्यूरेट, और उसकी बाकायदा वीडियो बनाई गई है।
मैं, मैं इस चीज़ पे हैरान हूँ, उन्होंने वीडियो बनाई है और ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा कि इसको कौन ट्रेन कर रहा है, उनको कहाँ से उनके पास स्नाइपर्स आई हैं, उनको तालिबान सपोर्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान तो अभी तक जो है ना इंडिया के पे ही इल्ज़ाम लगा रहा है, लेकिन अभी तो इंडिया वहाँ से चला गया। अगर कुछ होगा असला वगैरह इंडिया से लिया होगा तो वो तो मतलब फ्यूचर में आने वाला टाइम में वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद भी अगर अगर अटैक होते रहे फिर आप <laughs> मतलब किस पे इल्ज़ाम लगाएंगे, ये एक बहुत जो है ना क्वेश्चन मार्क है।
बात ये ये बात समझ से बालातर है। और पाकिस्तानी वेपन्स को भी उन्होंने कैप्चर किया था, उन्होंने वीडियो में दिखाया है।
ये समझ नहीं आई मतलब ये ओवरऑल क्या जो है ना सीन चल रहे हैं, मतलब ये बहुत जो है ना डीप हसन जो है ना हालात चल रहे हैं यहाँ पे। और मेजर साहब ने ये बात भी कह दी है कि अगर इंडिया को स्टेबल रखना है तो अफगानिस्तान को डिस्टेबल रखो।
सही बात है, अनस्टेबल करना पड़ेगा।
<laughs> ठीक है, उनको
अनस्टेबल करेंगे उसके बाद अफगानी इंडिया के बारे में ये नहीं सोचेंगे। अगर अनस्टेबल हो गया, पीसफुल हो गया, तो वो कह रहे हैं कि कश्मीर पर भी ये काम कर सकते हैं, आ सकते
हाँ आ सकते हैं। लेकिन हसन पता नहीं भाई उन्होंने तो यही कहा है कि हमारा कश्मीर से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा मतलब हम हर कंट्री के साथ ताल्लुकात चाहते हैं। तो उनको भी पता है इस वक्त अगर कंट्री चलाना है तो ये it's it's a need of the hour कि आपको जो है ना हर कंट्री से अच्छे रिलेशन चाहिए।
हैं। हाँ, ऊपर से मियाँ मट्टू बनना पड़ेगा,
तो मेरे ख्याल अब पता नहीं ये बात दुरुस्त है या नहीं कि इंडिया के अगेंस्ट अपनी कोई स्ट्रेटजी बनाएंगे या नहीं, लेकिन फ़िलहाल तो उनकी कोई स्ट्रेटजी मेरे ख्याल में नज़र नहीं आ रही, क्योंकि वो अभी फ़िलहाल अपने आप को सिर्फ स्टेबल करने भी फोकस कर रहे हैं और अभी फ्यूचर में कुछ दिनों में या महीनों में पता लगेगा अभी क्या स्ट्रेटजीज यूज़ वो करना चाह रहे हैं ताकि वो स्टेबल हो जाएं।
कोई नज़र नहीं आ रही हो जाए। सो गाइस यहाँ तक की थी वीडियो। तो इंशाल्लाह <clears throat> अगर आप लोगों ने पार्ट थ्री की डिमांड की तो वो भी जल्द आ जाएगा, कल आ जाएगा अगर आज ही डिमांड उसकी आ जाती तो।
बस यहीं पे जो है ना वीडियो को एंड करते हैं।
यहाँ पर वीडियो एंड करते हैं।
पार्ट थ्री की मेरे ख्याल में ज़रूरत अभी नहीं है क्योंकि बस एंड हो ही गई थी बात, बस जो है ना स्मॉल पार्ट रह गया उसकी ज़रूरत नहीं थी।
हाँ
तो बस इसी के साथ गाइज अपने हम जो है ना वीडियो को एंड करते हैं।
हाँ
तो अगर वीडियो पसंद है हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को गाइज सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
तो अपना रखें बहुत ख्याल, टेक केयर, खुदा हाफिज़।
टेक केयर, खुदा हाफिज़।